हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने आज उन छात्रों के लिए कंपार्टमेंट फॉर्म का लिंक जारी कर दिया है, जिन्होंने 26 जुलाई 2023 को कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम दिया था और 11 अगस्त को इन सभी छात्रों का रिजल्ट आ गया था। और जो छात्र फिर से कंपार्टमेंट के एग्ज़ाम में फ़ेल हो गए, यानी कि दोबारा उनकी कंपार्टमेंट आ गई है, ऐसे छात्र इस लिंक का यूज़ करते हुए कंपार्टमेंट का फॉर्म फिर से भर सकते हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में फार्म कैसे भरना है, फार्म से संबंधित महत्वपूर्ण बातें जो आपको फार्म भरने से पहले पता होनी चाहिए, फार्म की फ़ीस कितनी है, फार्म भरने की अंतिम तिथि क्या है, ये सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर दूंगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब मैं आपको बताता हूँ कि फार्म आपको फार्म भरने के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है। फार्म भरने के लिए सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और वहां पर जाकर आपको टाइप करना है hbse, जैसा कि यहां पर टाइप है। और ये टाइप करने के बाद आपको सर्च के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा और रिजल्ट में लिखा होगा board of school education Haryana Bhiwani. ये जो लिंक है, इस लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने haryana board की जो मुख्य वेबसाइट होती है उसका होम पेज आ जाएगा आपके सामने। जैसा कि आप देख सकते हैं ये होम पेज है। यहाँ पर आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ जाना है जहाँ पर लिंक दिया गया है। अगर आप डेस्कटॉप और लैपटॉप यूज़ करते हैं तो आपको स्क्रीन पर सामने ही लिंक दिख जाएगा, लेकिन अगर आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ जाना है। नीचे जाने पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा व्यू मोर के नाम से, और यहाँ पर जो पहला ही लिंक है जो ये वाला है, ये है कंपार्टमेंट के फॉर्म के लिए। रजिस्ट्रेशन ऑफ सीनियर सेकेंडरी यानी कि बारहवीं के लिए है, एकेडमिक यानी कि रेगुलर के लिए है, रीअपियर के लिए है, एडिशनल के लिए है, पार्शियल और फुल इम्प्रूवमेंट के लिए है। यानी कि इन सभी फॉर्म जो ये सभी जो हैं आप फॉर्म भर सकते हैं इस लिंक के द्वारा। एग्ज़ाम सितंबर अक्टूबर 2023, आपको इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यहाँ पर ये जो ब्लू कलर का बटन है जहाँ पर लिखा हुआ है click here for self registration, जब भी आप पहली बार रजिस्ट्रेशन करेंगे तो इसी बटन से ही रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा। मान लीजिए आप फार्म भरते हैं और फार्म भरते भरते बीच में आप स्किप कर देते हैं, यानी कि आप फार्म भरना बंद कर देते हैं और ये सोचते हैं कि मैं फार्म बाद में भरूंगा, तो उसके बाद जब आप second time, third time, fourth time, यानी कि पहली बार के बाद जितनी बार भी आप लॉगिन करना चाहते हैं तो उसके, उसके लिए आपको यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड डालना पड़ेगा। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको एक यूज़र नेम मिलेगा और एक पासवर्ड मिलेगा। उस यूज़र नेम और पासवर्ड का यूज़ करते हुए आप जितनी बार भी चाहें उतनी बार यहाँ पर लॉगिन करेंगे।
तो उसके लिए आपको यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड लिखना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पर जो एक कैप्चा दिया हुआ है, इस कैप्चा को आपको टाइप करना पड़ेगा। जैसे ही आप यहाँ पर टाइप करेंगे कैप्चा, उसके बाद लॉगिन करेंगे तो आप दोबारा से लॉगिन हो जाएंगे और उसके बाद आप अपना फॉर्म कंप्लीट कर पाओगे। और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो देख लीजिए। आपकी जो फ़ीस है वो है आठ सौ पचास रुपये। बाईस आठ दो हज़ार तेईस से लेके इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक आप बिना लेट फ़ीस के फार्म भर सकते हैं। उसके बाद एक नौ दो हज़ार तेईस से पाँच नौ दो हज़ार तेईस तक आप सौ रुपये लेट फ़ीस के साथ फार्म भर सकते हैं। उसके बाद छः तारीख से लेके दस तारीख तक आप तीन सौ रुपये लेट फ़ीस दे के फार्म भर सकते हैं और ग्यारह नौ से पंद्रह नौ तक इस समय के दौरान जो है आप हज़ार रुपये लेट फ़ीस देकर अपना फार्म भर सकते हैं। और यहाँ पर जो है download double payment refund proforma, अगर गलती से आप दो बार पेमेंट कर देते हैं तो अपनी जो पेमेंट है रिफ़ंड करने के लिए यहाँ पर जो फार्म दिया गया है इस फार्म को आपको भरना पड़ेगा। अब हम यहाँ पर जो है पहली बार जो रजिस्ट्रेशन करना है वो कैसे करना है वो देखते हैं। हमें क्या करना है, इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक फॉर्म आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको क्लास सेलेक्ट करनी है, सीनियर सेकेंडरी। उसके बाद अप्लाई फॉर, नेक्स्ट में जो है आप किस चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं, कंपार्टमेंट के लिए। अगर आप कंपार्टमेंट का फॉर्म भर रहे हैं तो कंपार्टमेंट वाला ऑप्शन चूज़ करें। पार्शियल इम्प्रूवमेंट वाला, अगर आप फर्स्ट टाइम इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं तो पार्शियल इम्प्रूवमेंट। अगर एडिशनल सब्जेक्ट का फॉर्म भरना चाहते हैं तो एडिशनल वाला, और फुल इम्प्रूवमेंट यानी कि चार सब्जेक्ट में आप इम्प्रूवमेंट करना चाहते हैं तो फुल इम्प्रूवमेंट का फॉर्म भरें। और पार्शियल इम्प्रूवमेंट में जो है आप सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जैसे मान लीजिए कंपार्टमेंट का फार्म भरना है तो इसको हम सेलेक्ट कर देते हैं। जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करेंगे आपके सामने और ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे पहले है ईयर 2023 है, इसी साल कंपार्टमेंट आया था तो यही ईयर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद अगर आपने मार्च में एग्ज़ाम दिए थे और जुलाई वाला फार्म नहीं भरा था तो आपको मार्च वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और अगर आपने 26 जुलाई वाला एग्ज़ाम दिया था और जिसका 11 अगस्त को रिज़ल्ट आया था तो उनको जुलाई वाला ऑप्शन चूज करना है। तो इन दोनों में से जुलाई वाला हम सेलेक्ट कर देते हैं। जुलाई वाले के बाद यहाँ पर प्रीवियस रोल नंबर यानी कि जुलाई के मंथ में जो आपका एग्ज़ाम हुआ था, जो आपको एडमिट कार्ड मिला था, उस पर जो रोल नंबर था वो रोल नंबर यहाँ पर आपको लिखना है और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। नीचे की तरफ जाएंगे और इस सर्च बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इस सर्च के ऊपर क्लिक करते हैं आपके सामने नेक्स्ट फार्म आ जाएगा। मोस्टली जितनी भी आपकी डिटेल है वो haryana board के पास ऑलरेडी है, थोड़ी बहुत ही आपसे डिटेल पूछी जाएंगी। मेन तो यहाँ पर आपको सिर्फ पेमेंट करनी है, उसके बाद आपका फार्म जो है कंप्लीट हो जाएगा।
तो इस प्रकार आप जो है अपना कंपार्टमेंट का फार्म भर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।